Hello everyone, welcome back to new video. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Minecraft trial को 2024 में अनलिमिटेड टाइम कैसे खेलें। जैसा कि आपको पता है Minecraft trial में हमें 90 मिनट्स मिलते हैं और 90 मिनट्स जैसे ही कंप्लीट होते हैं हमारे सामने टाइम अप का ये मैसेज आ जाता है। बट इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप Minecraft trial को अनलिमिटेड टाइम खेल पाएंगे। So now let's get started. तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने Minecraft trial को ओपन कर लिया है और मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखा देता हूँ। Remaining trial time zero minute zero second दिखा रहा है, यानी यहाँ पर हमने इसको 90 मिनट से ज़्यादा खेल लिया है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर किसी भी ब्लॉक को यहाँ पर तोड़ने की कोशिश करता हूँ, टाइम अप का मैसेज मेरे सामने आ रहा है। अब मैं आपको लाइव यहाँ पर इसको अनलिमिटेड टाइम करके दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने Minecraft trial को बीच से कट कर देना है और इसकी फ़ाइल को भी आपको उड़ा देना है। दोबारा से Minecraft trial को ओपन करेंगे। Minecraft trial को ओपन करने के बाद आपको प्ले पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जिस वर्ल्ड में भी आपका टाइम अप हो चुका है उस वर्ल्ड को यहाँ पर जनरेट कर लेंगे। तो फाइनली हमारा वर्ल्ड जनरेट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको स्क्रीन को बिल्कुल भी नहीं हिलाना है, बिल्कुल भी शेक नहीं करना है। आपको क्या करना है, बैक वाले बटन को प्रेस करना है, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर डिफ़ॉल्ट गेम मोड का ऑप्शन है। आपको क्या करना है, क्रिएटिव को सेलेक्ट करना है। दो तीन बार इस प्रोसेस को दोहराना है। इसके बाद आपको दो तीन बार यहाँ पर सर्वाइवल को सेलेक्ट करके यहाँ पर बैक करना है, रिज्यूम गेम करना है। अब यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, बीच से आपको इसको कट करना है और दोबारा से फ़ाइल को ओपन कर लेना है। यहाँ पर Minecraft trial दोबारा से ओपन होता है। अब आपको रिज्यूम गेम कर देना है। अब यहाँ पर आप बिल्कुल आसानी से कुछ भी माइन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं ब्लॉक वगैरह सब कुछ तोड़ पा रहा हूँ और मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। रिमेनिंग ट्रायल टाइम यहाँ पर ज़ीरो मिनट ज़ीरो सेकेंड दिखा रहा है और यहाँ पर मैं बिल्कुल आसानी से Minecraft trial को अनलिमिटेड टाइम खेल पा रहा हूँ। यहाँ तक कि मैं इन जो भी यहाँ पर ब्लॉक्स को मैंने माइन किया है इन सभी को कलेक्ट भी कर पा रहा हूँ। तो कुछ इस तरह से आप Minecraft trial को अनलिमिटेड टाइम खेल सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।